A small body of super dense material whose mass is twice the mass of Earth but whose size is very small compared to the size of Earth. एक बहुत ही स्मॉल बॉडी है सुपर डेंस मटेरियल की, ठीक है, उसका मास अर्थ के मास का डबल है लेकिन उसका साइज जो है वो बहुत ही स्मॉल है, पॉइंट साइज है। Starts from rest at a height h, और एच जो है वो आर से बहुत ही कम है, तो डायग्राम बनाएंगे इस तरह की सिचुएशन है। ये मान लिया अर्थ है और यहाँ पे एक, एक ऑब्जेक्ट है जो अर्थ की सरफेस से बहुत ही कम हाइट पे है। ये हाइट जो है वो आर के कंपैरिजन में बहुत ही कम है, तो इससे पूरे रीजन में अर्थ का ग्रेविटेशनल फील्ड हम यूनिफॉर्म मान लेंगे, और यूनिफॉर्म होता है वो जी, और एच हाइट गिरने में टाइम पूछ रहे हैं कितना लगेगा, तो जो टाइम लगेगा वो सीधे फॉर्मूला लगा रहे हैं H is equal to U तो जीरो है plus half G T square, ठीक है। ये जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी होता है ये बॉडी के मास पे डिपेंड नहीं करता है, हल्का ऑब्जेक्ट हो या भारी ऑब्जेक्ट हो या बहुत ही भारी ऑब्जेक्ट, अगर वो पॉइंट ऑब्जेक्ट है और बहुत ही पास गिर रहा है तो पूरे रीजन में ग्रेविटेशनल फील्ड क्या होगा, यूनिफॉर्म ही होगा। तो जो उसको टाइम लगेगा अर्थ की सरफेस तक पहुंचने में वो होगा under root two H by G, और ऐसा इसलिए हो पाया क्योंकि वो पॉइंट ऑब्जेक्ट है। So your answer is a part. अगला क्वेश्चन करते हैं। The density of core of a planet is rho one and that of outer shell is rho two. ठीक है, एक प्लानेट है और उसमें दो लेयर्स में, एक आर रेडियस का कोर है उसकी डेंसिटी रो वन है, और फिर आर से टू are तक जो है वो आउटर एक सर्फ आउटर लेयर है उसकी डेंसिटी रो टू है। The gravitational field at the outer surface of planet is same as the surface of core. ये कह रहे हैं कि यहाँ पे ग्रेविटेशनल फील्ड और यहाँ पे ग्रेविटेशनल फील्ड दोनों सेम है, तो रो वन और रो टू का रेशियो बनाइए। तो ये पॉइंट मैं कह देता हूँ वन और ये पॉइंट मैं कह देता हूँ टू, टू, और दोनों पे ग्रेविटेशनल फील्ड की वैल्यू लिखते हैं। तो जनरल अगर यूनिफॉर्म स्फीयर होता है तो ग्रेविटेशनल फील्ड का फॉर्म, ग्रेविटेशनल फील्ड का फॉर्मूला होता है G M by R square, ठीक, ये फॉर्मूला होता है। अगर आपको डेंसिटी के टर्म्स में चाहिए तो जो मास है उसको हम लिख सकते हैं four by three pi R cube into rho. तो हम बात कर रहे हैं अभी पहले पॉइंट की, फर्स्ट पॉइंट की बात कर रहे हैं। तो फर्स्ट पॉइंट पे जो ग्रेविटेशनल फील्ड होगा वो सिर्फ कोर की वजह से होगा। कोर का मास अगर मैंने कहा एम है, कोर की रेडियस अगर रो है, तो मास एम को हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं four by three pi R cube rho से, और रो ये रो वन है।
तो इसका नाम मैं कह रहा हूँ जी वन। तो ये जो जी वन आपका आ रहा है, ये आर स्क्वायर से एक आर, दो आर कैंसिल आउट हो जाएंगे, एक आर बचेगा, तो ये बचेगा आपका four by three pi G R rho one. ये होगा आपका कोर की सरफेस पे एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। ठीक, अब अगर पूरे प्लानिट की सरफेस पे अगर हम निकालेंगे acceleration due to gravity, second point लिख रहा हूँ उसको मैं जी टू, तो फॉर्मूला उसमें मैं यही लगा रहा हूँ G M upon R square. R जो है वो आपका टू are का स्क्वायर हो गया, और ये जो एम मास है, अब ये एम मास सिर्फ कोर का मास नहीं है, पूरे प्लानिट का मास है, तो हम यहाँ पे पूरे प्लानिट का मास डालेंगे। कैसे डाल रहे हैं देखिए, ये हो गया G upon four R square, और पूरे प्लानिट का जो मास हुआ वो होगा कोर का मास प्लस आउटर शेल का मास। कोर का मास कितना होगा, four by three pi R cube into rho one plus outer shell का मास कितना होगा, तो उसका वॉल्यूम कितना होगा, ठीक, तो मैं यहाँ लिख रहा हूँ अलग से प्लस, तो वो उसका वॉल्यूम होगा four by three pi times two R का cube minus four by three pi times R का क्यूब। शेल का वॉल्यूम निकालने के लिए मैंने पूरे स्फीयर के वॉल्यूम में से कोर का वॉल्यूम माइनस कर दिया और उसकी डेंसिटी रो टू, ये होगा। और ये कह रहे हैं जी वन और जी टू बराबर हैं, तो बराबर कर देते हैं इनको अब, ठीक है। जी वन की जगह हम क्या लिखेंगे, four by three pi G R rho one, और वही किसके बराबर है, जी टू के बराबर। जी टू क्या होगा, तो G upon four, four R square तो आ गया बाहर। अब अंदर से देखते हैं क्या क्या कॉमन आने वाला है। देखिए पहला फैक्टर जो है वो है four by three pi R cube rho one, और दूसरा जो फैक्टर है वो कितना होगा, तो four by three pi, four by three pi तो कॉमन हो जाएगा, ये होगा आपका एट आर क्यूब और ये है आर क्यूब, तो सेवन आर क्यूब बचेगा, तो ये बचा four by three pi into seven R cube into rho two. अब क्या क्या कैंसिल आउट होगा वो देखते हैं। Four by three pi, four by three pi common लेके फोर बाई थ्री पाई से कैंसिल आउट हो गया, इस जी से ये जी चला गया, ठीक है। आर स्क्वायर से अगर मैं डिवाइड करूंगा तो यहाँ भी एक आर बचेगा, यहाँ भी एक आर बचेगा, और वो आर और आर कॉमन लेके इस आर से चला गया, तो यहाँ बच रहा है सिर्फ रो वन। यहाँ और अंदर क्या, यहाँ क्या बचा, अच्छा इस फोर से भी इधर मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये फोर रो वन हो गया। इधर क्या बच रहा है, तो इधर बच रहा है आपका rho one plus seven rho two, clear. तो थ्री रो वन जो है वो सेवन रो टू के बराबर आ गया। So rho one upon rho two is equal to seven by three. So your answer is C part. Question में कैलकुलेशन लंबी थी, लेकिन जो उन्होंने कहा हमने वही कर दिया। उन्होंने कहा कोर की सरफेस पे और पूरे प्लैनेट की आउटर सरफेस पे gravitational field, acceleration due to gravity या ग्रेविटेशनल फील्ड सेम है, तो हमने दोनों निकाले और सेम कर दिए और कैंसिल वैंसिल होकर फाइनली आपको आंसर मिल गया।
Work done by an external agent in bringing three particles each of mass m at the vertices of an equilateral triangle of length L. एक एक्सटर्नल एजेंट से वर्क डन पूछ रहे हैं, तीन पार्टिकल्स हैं एम मास के हैं at the vertices of an equilateral triangle of length L, कितना वर्क करना पड़ेगा? कहाँ से लेके आ रहे होगे? इन्फानाइट से लेके आ रहे होगे। तो इन्फानाइट से लाने में जो वर्क करना पड़ता है, ठीक है, आपको करना क्या है, एक ट्रायंगल बनाना है, क्रिएट करना है, कंस्ट्रक्ट करना है, और उस ट्रायंगल के हर कॉर्नर पे एम मास पहुँचना चाहिए। और ये एम मासेस लेके कहाँ से ला रहे होगे आप? इन्फानाइट से। तो पूछ रहे हैं इसको बनाने में कितना काम करना पड़ेगा। तो इसको बनाने में जो काम करना पड़ेगा वही तो इसकी पोटेंशियल एनर्जी के बराबर होगा। Work done by external agent is equal to increase in potential energy होता है, यानी final potential energy minus initial. Initial तो जीरो होगी क्योंकि सारे मासेस इन्फानाइट पे थे, इन्फानाइट का पोटेंशियल, इन्फानाइट पे पोटेंशियल एनर्जी सब जीरो होती है। तो जो वर्क डन होगा वो डायरेक्टली फाइनल पोटेंशियल एनर्जी के बराबर होगा। तो कितनी होगी? तो वो होगी minus G capital minus G small M small M upon L. ये होगी एक पेयर की और आपके पास तीन पेयर हैं टोटल, तो ये फाइनल पोटेंशियल एनर्जी हो जाएगी और यही work done by external agent होगा। So it is minus three G M square by L. So your answer is B part. The ratio of kinetic energy of a planet at a point one and two, one और टू पे काइनेटिक एनर्जी का रेशियो पूछ रहे हैं, तो हमें वेलोसिटी का रेशियो पता होता है, ठीक है। यहाँ पे अगर वेलोसिटी we one है, यहाँ वेलोसिटी we to है, तो कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम ये कह रहा है कि M V one R one किसके बराबर होना चाहिए, M V two R two के बराबर होना चाहिए। क्लियर? ठीक। तो यहाँ से एम से एम कैंसिल आउट हो जाएगा, तो V one upon V two का रेशियो जो आएगा वो आपका आ रहा है R two upon R one. तो काइनेटिक एनर्जी का रेशियो क्या हुआ, K one upon K two. तो के वन होगा half M V one square, K two आपका हो जाएगा half M V two square. तो हाफ एम से हाफ एम क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट, तो ये आपका हो गया V one square upon V two square, और ये किसके बराबर हो जाएगा, R two by R one के स्क्वायर के बराबर। So your answer will be B part. If the earth is squeezed gravitationally to half of its present radius, अगर हम अर्थ को कंप्रेस करके आधी रेडियस में कन्वर्ट कर दें, तो पूछ रहे हैं डे के ड्यूरेशन में क्या फ़र्क पड़ेगा। तो जरा समझिए, कंसेप्ट ये है कि अगर आप अर्थ को कंप्रेस करोगे तो उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कम हो जाएगा, मोमेंट ऑफ इनर्शिया कम हो जाएगा तो एंगुलर वेलोसिटी बढ़ जाएगी। क्यों? क्योंकि उसका जो एंगुलर मोमेंटम होगा आई ओमेगा, ये कांस्टेंट रहेगा। ठीक, तो जरा समझते हैं कैसे करेंगे। आई जो होगा अर्थ सॉलिड स्फीयर की तरह ट्रीट कर रहे हैं, तो आई होगा two by five M R square, और ओमेगा होता है आपका two pi by T is equal to constant. Time period ही निकालना तो उस हिसाब से हम सेटल कर ले रहे हैं। तो यहाँ से एक चीज़ समझ में जो आ रही है वो ये आ रही है कि टी जो है वो आर स्क्वायर के प्रोपोर्शनल हो जाएगा।
अगर आपने रेडियस को हाफ कर दिया तो जो टाइम है, ड्यूरेशन ऑफ डे है, जो टाइम पीरियड है, वो वन बाई फोर हो जाएगा। यानी अगर पहले टाइम आपका 24 घंटे है तो अब टाइम आपका सिर्फ 6 घंटे बचेगा। यानी 6 घंटे का पूरा दिन होगा, 3 घंटे के दिन, 3 घंटे में रोशनी होगी और 3 घंटे में अंधेरा होगा। टोटल जो 24 घंटे का दिन होता है वो आपका 6 घंटे का होगा सिर्फ। Find the escape velocity of a particle of mass m which is situated at a radial distance r from the center of Earth above the Earth surface. Escape velocity पूछ रहे हैं, ठीक, कितनी डिस्टेंस पे? R डिस्टेंस पे। तो ये सीधा फॉर्मूला लगा देना है। एस्केप वेलोसिटी का फॉर्मूला होता है under root two G M by R. तो अगर सेंटर से आर डिस्टेंस पे तो यही फॉर्मूला लग जाएगा, यही एस्केप वेलोसिटी हो जाएगी। So your answer will be C part. If a particle of mass m is projected with minimum velocity from the surface of a star with kinetic energy is k1 G M M upon A, ठीक है, एक पार्टिकल है उसका मास m है और उसको मिनिमम वेलोसिटी से, कुछ मिनिमम वेलोसिटी कह रहे हैं, कुछ k one times G M M upon A के बराबर हमने फेंका है और क्या हुआ है वो जरा पढ़ते हैं क्वेश्चन में क्या कह रहे हैं वो आगे। तो मिनिमम KINETIC ENERGY मैं यहाँ लिख देता हूँ, इससे पहले भूल जाऊँ। जो मिनिमम KINETIC ENERGY थी वो दी थी आपको K one G capital M small M upon A, ठीक, उससे हमने किसी ऑब्जेक्ट को फेंका है। And potential energy at the surface of the star, और सर, उस सरफेस पे जो पोटेंशियल एनर्जी वो ये दी गई है, ठीक। Towards the star of, of same mass capital, towards the star of same mass small m and radius a, k1 and k2 are the constant to reach the other star, find the distance between the centers of the two star. अब ये जो स्मॉल एम मास है ये किसका, स्टार का मास है कि ऑब्जेक्ट का मास है? क्योंकि ऑब्जेक्ट का मास भी शायद स्मॉल एम ही बताया था उन्होंने। देखते हैं क्या कह रहे हैं वो। हाँ, पार्टिकल का मास भी स्मॉल एम है, तो स्टार का मास हम कैपिटल एम मान लेते हैं फिर, ठीक। Star of the same mass लिखा है तो उसको क्या मानते हैं, कैपिटल एम, ठीक है। और रेडियस कितनी है, ए। तो डायग्राम सिचुएशन ये है, डायग्राम बनाएंगे। मान लीजिए एक स्टार ये है, एक स्टार ये है, और इसका मास एम है, रेडियस इसकी ए है, इसका भी मास एम है, रेडियस इसकी ए है, और इसकी सरफेस से मैंने किसी स्मॉल एम ऑब्जेक्ट को फेंका है। कितनी KINETIC ENERGY से फेंका है वो KINETIC ENERGY आपको दी हुई है। ये है मिनिमम KINETIC ENERGY जिससे हम इसको फेंकेंगे।
और इसको कहाँ पहुँच जाना है, इसको दूसरे सरफेस तक पहुँच जाना है। तो ये काइनेटिक एनर्जी कम से कम इतनी होनी चाहिए कि इसके मिड पॉइंट को क्रॉस कर दे। मिड पॉइंट इसलिए मैं कह रहा हूँ क्योंकि ये दोनों स्टार जो हैं वो आइडेंटिकल हैं। अगर स्टार के centre to centre distance R है तो ये मिड पॉइंट मतलब आर बाई टू ये जो डिस्टेंस होगी इसको क्रॉस कर दे, क्योंकि जैसे ही इसको क्रॉस करके इस तरफ आ जाएगा उसके बाद तो ये जो ये जो स्टार है वो अपने ग्रेविटेशनल इफेक्ट से इसको खींच ही लेगा। तो इसके पास जो काइनेटिक एनर्जी है वो कम से कम इतनी हो ताकि इस स्मॉल एम को यहाँ से लेकर यहाँ तक पहुँचा दे। तो मैं अब मैं यहाँ से लेकर यहाँ तक लगाने जा रहा हूँ एनर्जी कंजर्वेशन, ठीक है। Kinetic energy plus potential energy is equal to इस पॉइंट की kinetic energy plus potential energy, और इस पॉइंट तक बस पहुँच जाए, यानी इस पॉइंट पे जो फाइनल काइनेटिक एनर्जी होगी वो ऑलमोस्ट क्या हो जाएगी, जीरो। तो जरा देखिए क्या लिखेंगे हम। इस, इस पॉइंट पे जो पोटेंशियल एनर्जी है वो कितनी दी हुई है, तो वो आपको दी हुई है K two G capital M small M upon A, ये है potential energy. Plus kinetic energy से कितने से फेंका तो वो है K one G capital M small M upon A is equal to, इस पॉइंट पे काइनेटिक एनर्जी तो कितनी होगी, जीरो, प्लस पोटेंशियल एनर्जी कितनी हो जाएगी, तो ये जो अब ये जो आर बाई टू डिस्टेंस पे आर बाई टू यहाँ से आर बाई टू यहाँ से, तो जो पोटेंशियल एनर्जी आएगी वो दोनों की वजह से आएगी, और वो होगी आपकी minus G capital M small M upon R by two minus G capital M small M upon R by two, ठीक। अब इसमें एक और प्रॉब्लम है, ये जो पोटेंशियल एनर्जी दी है ये पोटेंशियल एनर्जी निगेटिव होनी चाहिए, ये पोटेंशियल एनर्जी क्या होनी चाहिए, निगेटिव होनी चाहिए। जरा एक बार फिर से पढ़ते हैं क्या कहा उन्होंने, कुछ और स्पेशल कहा हो तो। If a particle of mass m is projected with minimum velocity from the surface of earth with kinetic energy, ये तो काइनेटिक एनर्जी दी है, एंड पोटेंशियल एनर्जी दी हुई है, and potential energy at the surface of star. अब यहाँ थोड़ा सी, थोड़ी सी प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम ये है कि ये जो पोटेंशियल एनर्जी होनी चाहिए ये निगेटिव होनी चाहिए, तो मैं अपनी मर्जी से फिर यहाँ एक माइनस लगा देता हूँ, अदरवाइज आंसर मैच नहीं करेगा आपका, ठीक है। तो ये आपका के टू वाला पार्ट हो गया निगेटिव, तो ये G M M, G M M, G M M, G M M common लेके कैंसिल आउट हो गया। तो यहाँ आपका बच रहा है ए कॉमन ए एलसीएम आ गया, तो यहाँ बच रहा है K one minus K two, और इधर कितना आ रहा है तो minus one by R by two minus one by R by two, ये टू ऊपर पहुँच जाएगा, minus two by R minus two by R, तो ये हो गया माइनस फोर बाई are. तो हमें आर चाहिए तो आर यहाँ से मिल जाएगा minus four A upon K one minus K two.
तो अगर माइनस मैं अंदर ले जाऊँ तो ये आपका आ जाएगा four A upon K two minus K one. तो इसमें बस थोड़ी सी प्रॉब्लम थी, वो प्रॉब्लम ये थी कि स्टार की सरफेस पे जो उस पार्टिकल की जो पोटेंशियल एनर्जी दी थी, पोटेंशियल ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी कभी पॉजिटिव नहीं होती है। ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी हमेशा कैसी होती है, नेगेटिव होती है। तो मुझे यहाँ एक माइनस लिखना था, ठीक है, तब जाके हमारा आंसर मैच करेगा। So your answer will be B part. The mass of the satellite is m by eighty one and radius is r by four, where m and r are the mass and the radius of the planet. The distance between the surface of planet and its satellite will be will be at least greater than. अब यहाँ देखते हैं क्या हो सकता है इसमें। एक प्लानेट है, प्लानेट का मास m है और रेडियस r है, और उसके अराउंड एक सैटेलाइट घूम रही है और सैटेलाइट भी बड़ी सैटेलाइट है, उसका मास m by eighty one है और उसकी रेडियस r by four है। The distance between the surfaces of planet and its satellite will be at least greater than. कह रहे हैं प्लानेट की सरफेस एंड इट्स सैटेलाइट और उसकी सैटेलाइट की सरफेस, सरफेस ही होगी। The distance between the surfaces of planet and and its satellite will be at least greater than, कि जो सैटेलाइट है वो प्लानेट सैटेलाइट की सरफेस प्लानेट की सरफेस से कितना दूर होनी चाहिए, एटलीस्ट कितना दूर होनी चाहिए। तो ये क्वेश्चन कुछ बना नहीं, क्योंकि वो तो कुछ डिस्टेंस तो कुछ भी हो सकती है, डिस्टेंस तो आपकी कुछ भी हो सकती है। ये सैटेलाइट है जिसका मास है एम बाई एट्टी वन और जिसकी रेडियस है आर बाई फोर। अब ये सरफेस टू सरफेस की डिस्टेंस पूछ रहे हैं, तो ये डिस्टेंस तो कुछ भी हो सकती है। ये तो डिपेंड करेगा कि कितनी स्पीड से घूम रहा है वो, उसकी स्पीड पे डिपेंड करेगा। तो ये क्लियर नहीं है, ये यहाँ पे कुछ भी आंसर हो सकता है इसका।